अगर आपका भी क्रोटन का प्लांट जल्दी ख़राब हो जाता है, लंबे समय तक नहीं चलता है, तो ऐसी कौन सी टिप है जिनको फॉलो करने से क्रोटन का प्लांट ज़्यादा समय तक चलेगा, लंबे समय तक आप इसे कैरी कर पाएंगे, आज टॉपिक में इंफॉर्मेशन शेयर कर रहा हूँ। सो चलिए टॉपिक को स्टार्ट करते हैं। मैं हूं अनूप, आपका होस्ट, और आप देख रहे हैं Bagiya ki ABC। So friends, croton के प्लांट को लगाते समय कुछ टिप्स हैं जिनको फॉलो करना है, जिसमें से पहली टिप है इसका जो पॉट है उसका सिलेक्शन। आप जब पॉट का सिलेक्शन कर रहे हैं तो आपको मिट्टी का या फिर सीमेंट का पॉट लेना है, सिरेमिक के पॉट में इसे नहीं लगाना है, और दूसरा इसे प्लास्टिक के पॉट में नहीं लगाना है। मेरे पास में सीमेंट का या मिट्टी का पॉट नहीं है तो मैं यहाँ पे ग्रो बैग का यूज़ कर रहा हूँ। इसके अंदर में से भी नमी जल्दी निकल जाएगी क्योंकि ये बहुत पतला होता है और इसके अंदर में एरिएशन अच्छे से हो जाता है। सो पॉट आपको सीमेंट का या फिर उसका मिट्टी का क्यों लेना है, क्योंकि उसमें नमी ज़्यादा समय तक होल्ड नहीं रहती है और ये प्लांट ज़्यादा नमी से ख़राब होता है, तो इस बात को ध्यान रखना है। इसलिए इसे आपको ऐसे पॉट के अंदर में लगाना है जिसमें नमी ज़्यादा समय तक होल्ड नहीं हो। दूसरा है फ्रेंड्स पॉटिंग सॉइल। आप इसे सीमेंट या फिर मिट्टी के पॉट में लगा रहे हैं तो आपको एक भाग लेना है मिट्टी, एक भाग लेना है रेत और एक भाग लेना है इसमें खाद, नीम खली और थोड़े से ईंट पत्थर के टुकड़े मिला करके आप इसे लगा सकते हैं, बहुत अच्छे से चलेगा। लेकिन अगर आपको प्लास्टिक का ही पॉट लेना पड़ रहा है या उसका ही पॉट आपको लेना है तो आप इसमें मिट्टी की मात्रा 20 से 25% कर लीजिए, रेत और खाद बराबर मात्रा में रख लीजिए, ईंट पत्थर के टुकड़े आप इसमें बढ़ा लीजिए। सो इससे क्या होगा, ड्रेनेज जो सिस्टम है यानी कि नमी धारण करने की जो क्षमता है मिट्टी की वो कम हो जाएगी और पानी तेज़ी से बाहर निकलेगा, इससे पौधा आपका सेफ रहेगा। तीसरा है फ्रेंड्स प्लांट का प्लेसमेंट। आपको प्लांट को ऐसी जगह पे रखना है जहाँ पे इसको रखना सबसे बेस्ट आपको लग रहा है, जहाँ पे इसके लिए सबसे सही रहेगा। ऐसे ही मैं आपको गोल्डन डस्ट की ग्रोथ दिखा देता हूँ। आप देखें ये गोल्डन डस्ट प्लांट है जो कि काफ़ी अच्छे से चल रहा है, करीब छः से सात महीने पुराना है। तो इसमें ग्रोथ सर्दियों में भी बराबर बनी रही है और अभी भी अच्छे से चल रहा है। इसमें पत्तियाँ थोड़ी सी कम हुई हैं क्योंकि अभी पतझड़ का मौसम है, इसमें पीली होती हैं पत्तियाँ। बाकी प्लांट बहुत अच्छे से चल रहा है, आप इसकी ग्रोथ देख सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा हेल्दी प्लांट है। सो इस प्लांट के साथ में भी सेम आपको ऐसा ही करना है, इसको आपको एक फिक्स प्लेस में रखना है। मैंने इस वाले प्लांट को ये फिक्स प्लेस कर रखा है, यहीं पे मैं रखता हूँ। सुबह के समय इसे दो ढाई घंटे की छनी हुई धूप भी मिल जाती है इस ग्रीन नेट से, और बाकी समय तेज उजाला इसे मिलता रहता है, तो प्लांट सही तरीके से चलता है। नंबर चार है फ्रेंड्स सनलाइट। प्लांट को आपको ऐसी जगह पर रखना है जहाँ पे इसे सुबह की एक से दो घंटे की धूप अगर मिल सके तो बेस्ट रहेगा, क्योंकि हर एक प्लांट कोई भी हो, भले इंडोर हो या आउटडोर, उसे सनलाइट की रिक्वायरमेंट होती है। लेकिन आप इसे डायरेक्ट सनलाइट में कभी भी मत रखिए। अगर आप इसे ऐसे डायरेक्ट सनलाइट में रखते हैं जहाँ पे तेज़ धूप है तो ये प्लांट आपका एक से दो दिन में ही ख़राब हो जाएगा। लेकिन आप इसे अगर ब्राइट लाइट में या ऐसी जगह पर रखते हैं जहाँ पे सुबह की या छन करके धूप मिल सके एक से दो घंटे की सुबह सुबह या शाम को, तो प्लांट आपका बहुत अच्छे से चलेगा और बहुत अच्छी ग्रोथ रहेगी। इसमें पत्तियों में कलर भी बहुत अच्छा निकल के आएगा।
नंबर पाँच है वाटरिंग। प्लांट को आपको तभी वाटरिंग करना है जब इसकी मिट्टी आपको पूरी सूखी दिखे। अगर इसकी पत्तियाँ थोड़ी सी लटक भी जा रही हैं तो चलेगा, लेकिन कभी भी इसमें ओवर वाटरिंग नहीं करना है। अगर आप इसमें ओवर वाटरिंग करते हैं तो रूट रॉट की प्रॉब्लम होती है, जड़ें इसकी ख़राब होती हैं और तभी ये प्लांट सबसे ज़्यादा ख़राब होता है। इस बात को ध्यान रखना है, इसलिए इसकी सॉइल के अंदर में कभी भी एक्स्ट्रा वाटरिंग नहीं करनी है। नंबर छः है फ्रेंड्स, क्रोटन के प्लांट को आपको महीने में कम से कम एक बार लिक्विड फर्टिलाइज़र कोई भी एक देना ज़रूरी है। आप इसे पंद्रह दिन के गैप में दो बार भी दे सकते हैं। साथ में दो महीने में एक बार इसकी सॉइल के अंदर में आपको तीन से चार मुट्ठी दस इंच के पॉट के अंदर में ड्राई फर्टिलाइज़र, गोबर की सूखी हुई खाद आपको देना ज़रूरी है। नंबर सात है गुड़ाई। आपको प्लांट की सॉइल की रेगुलर बेसिस में गुड़ाई करते रहना चाहिए। बेस्ट होगा आप वाटरिंग के पहले एक दिन गुड़ाई कर दीजिए, फिर वाटरिंग करिए दूसरे दिन, फिर तीसरे दिन फिर से गुड़ाई कर दीजिए। इससे एरिएशन बढ़ता है और मॉइस्चर जितना भी एक्स्ट्रा रहता है वो अच्छे से बाहर निकल जाता है, तो इससे प्लांट आपका सही तरीके से चलता है। नंबर आठ है प्लांट पे पेस्ट का अटैक भी समय समय पे होता रहता है, तो आपको जो टिप एरिया है इस पे नज़र बना के रखनी है। अगर यहाँ पे कहीं पे भी आपको पेस्ट दिख रहे हैं तो इमीडिएट उसके ऊपर में काम करना है। इससे प्लांट बहुत जल्दी ख़राब होता है अगर हमारा ध्यान पेस्ट के ऊपर में नहीं जाता है, तो इस बात का ध्यान रखना है। सो फ्रेंड्स, ये थी क्रोटन के प्लांट की केयर टिप्स में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन जिनको फॉलो करके आप प्लांट को लंबे समय तक कैरी कर सकते हैं और आपका प्लांट ज़्यादा चलेगा, ख़राब नहीं होगा। आज का टॉपिक आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करिए, शेयर करिए। टिल then के लिए friends, bye bye, thank you, happy gardening.